दोस्तों, बात करने वाले हैं Kendriya Vidyalaya Sangathan में एडमिशन के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। क्लास वन के लिए जो है एडमिशन स्टार्ट कर दिया गया है। इसके बारे में मैं आपको जो है एक live step by step form fill करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। यह पोर्टल विशेष रूप से शैक्षणिक सत्र 24-25 में भारत के केंद्रीय विद्यालयों में कक्षा एक में प्रवेश के लिए है। यानी अगर आपके घर कोई बच्चा है क्लास वन में जो है पढ़ाई करना चाहता है Kendriya Vidyalaya Sangathan के थ्रू, तो वो जो है फॉर्म को आवेदन कर सकता है। इसके लिए कैसे फॉर्म को भरना है आइए हम आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है ना, इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, क्लिक करके आप यहाँ आ सकते हैं। 15 अप्रैल इसका लास्ट डे फॉर्म भरने का है। आप यहाँ पे आएंगे तो देखेंगे ऑनलाइन जो है क्लास वन के लिए स्टार्ट होता है, लेकिन ऑफलाइन जो है सेकेंड से इलेवन क्लास के लिए होता है। ऑफलाइन में कैसे होता है फ्रेंड्स, देखिए ऑफलाइन में क्या होता है ना कि आपको जो है ना विद्यालय वाइज पता करना होता है कि किस विद्यालय में कहाँ कितनी वैकेंट है। क्लास सेकेंड से ट्वेल्थ में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसका भी आवेदन स्टार्ट है, ऑफलाइन में होता है। इसके लिए आपको केंद्रीय विद्यालय में पहले पता करना होगा। जिस भी केंद्रीय विद्यालय में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वहां का उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं, वहां पता करें कि किस क्लास में जो है आपको एडमिशन लेना है, उस क्लास में सीट खाली है कि नहीं है, और उसके बाद से ऑफलाइन फॉर्म भर के वहां पे आपको देना होता है। लेकिन वन क्लास में एडमिशन लेने के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। ये जो है सारा प्रोसेस है। आप यहाँ पे जो है डेट ऑफ बर्थ भी देख सकते हैं। क्लास वन के लिए आपका डेट ऑफ बर्थ क्या होना चाहिए, क्लास टू के लिए, क्लास थर्ड के लिए, ऐसे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको जो सीट किसके लिए कितना रिजर्व है आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको इस प्रकार से अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई डेट का शेड्यूल यहाँ मिलेगा, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। तो आप इसे एक बार जरूर चेक करेंगे। चलिए हम यहाँ पे अप्लाई क्लास वन के लिए करके बताते हैं। अगर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा ना तो हम आपको जो है ना एक प्रॉपर अलग से वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम आपको बताएंगे क्लास टू से लेकर इलेवेंथ में एडमिशन के लिए क्या प्रोसेस होता है। तो उसका अलग प्रोसेस होता है, उसका ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन है। एक क्लास के लिए, वन क्लास के लिए आपको ऑनलाइन प्रोसेस है। तो समझ लीजिए ऑनलाइन कैसे करना है। इसके लिए आपको आना होगा इस वेबसाइट पे, जैसे कि मैंने आपको बताया ds helping forever dot com की वेबसाइट से आपको आ जाना है। मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक नया रजिस्ट्रेशन करना है, पंजीकरण करना है। तो आपको देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है पंजीकरण करने के लिए, यहाँ क्लिक करें। इस पर आप क्लिक करेंगे, इंस्ट्रक्शन यहाँ पे आपको पढ़ने को मिल जाएगा, आप इंस्ट्रक्शन को पढ़ सकते हैं। यहाँ से आप इंस्ट्रक्शन को हिंदी में करना चाहते हैं तो हिंदी में भी करके आप इंस्ट्रक्शन को पढ़ लीजिएगा, तो जैसे वैसा आप पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है इसको एग्री करना है और यहाँ आगे बढ़े पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे बच्चा का फर्स्ट नेम, जो भी आपके बच्चा का नाम है, आधार कार्ड आपने बनवा ही लिया होगा तो उसके अकॉर्डिंग आप जानकारी को भरेंगे। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट भी हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जानकारी को भरेंगे। तो फर्स्ट नेम मतलब क्या कि बच्चा का मान लीजिए दो अक्षर का नाम है, मान लीजिए सपोज नाम है राजू कुमार, तो R A J U last में लिखेंगे कुमार, ऐसे, ठीक है ना। तो फर्स्ट मिडिल लास्ट ऐसे करके आपको जो है नाम लिखना है। ये पूछ रहा है क्या बच्चा दिव्यांग है, तो हाँ करेंगे, नहीं है तो बच्चा नो कर देंगे। दिव्यांग के बारे में पूछ रहा है। बच्चा का जन्म तिथि क्या है, यहाँ से आपको कैलेंडर से ओपन करके चूज कर लेना है। क्या बच्चा Kendriya Vidyalaya Sangathan के कर्मचारी का बच्चा है, आ, अगर है इस तरह कैंडिडेट्स तो वर्किंग पेरेंट, नहीं तो not applicable. यहाँ पे ईमेल आईडी, फिर यहाँ मोबाइल नंबर, फिर इस कैप्चा कोड को यहाँ भरेंगे, रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। रजिस्टर पे क्लिक करते ही तुरंत आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी प्राप्त हो जाता है। आप ओटीपी को यहाँ लिखेंगे, इंटर ओटीपी।
और यहाँ पे फिर कैप्चा कोड को भर के आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। ओटीपी वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से देखेंगे आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाता है। यहाँ पे आपको एक लॉगिन कोड मिलता है, यहाँ पे आपका बच्चे का डेट ऑफ बर्थ, आपका मोबाइल नंबर, तो आप इसे नोट जरूर कर लेंगे, लॉगिन कोड वगैरह ये सब जानकारी नोट कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना, चाहे तो इसे प्रिंट भी कर सकते हैं, तो प्रिंट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, कोई जरूरत नहीं प्रिंट करना। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here for login, आप इस पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। लॉगिन ऑप्शन पे आते ही आपको अपना लॉगिन कोड लिखना है, date of birth, mobile number, captcha code भरना है और लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। ये देखिए इतने सारे स्टेप को आपको कंप्लीट करने हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे पांच स्टेप है। लास्ट में आपको फॉर्म भी सबमिट कर देना है, फी वगैरह नहीं लगता है फॉर्म भरने का। आपको यहाँ नीचे आना है, यहाँ पे आपको बताना है जेंडर, मेल फीमेल, यहाँ पे परिवार का आय वर्ग, आपका जो है किस वर्ग से आप आते हैं, लो इनकम ग्रुप से हैं या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से या बीपीएल से हैं, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जानकारी, मान लीजिए आप बीपीएल चूज करते हैं तो यहाँ पे आपको बीपीएल का प्रमाण पत्र जारी करने का डेट और यहाँ पे जो भी जानकारी है आपको बताना है किसके कैटेगरी से आते हैं, फिर रक्त समूह क्या है, मतलब बच्चा का ब्लड ग्रुप यहाँ पूछ रहा है, हालांकि मैंडेटरी नहीं है, आपके पता है तो बताइए, वरना इसे छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे बीपीएल का सर्टिफिकेट आपको देना होगा। और अगर आप ईडब्ल्यूएस से आते हैं तो ईडब्ल्यूएस चूज करेंगे तो ईडब्ल्यूएस का यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस का जो है इशू डेट और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस का जो है प्रमाण कौन जारी किया है उसकी जानकारी भरेंगे। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस और बीपीएल के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं तो उसके लिए है, और कम आय वर्ग के अंतर्गत आते हैं तो यहाँ पे चूज करना है, अंतर्गत नहीं है तो यहाँ पे आपको क्या बताना है, कैटेगरी जनरल है या ओबीसी है, एससी एसटी है, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं यहाँ पे बताना है। फिर ब्लड ग्रुप आता है, तो आपको यहाँ पे जो है ये परिवार का आय वर्ग आपको बताना है अपने अकॉर्डिंग जो भी है। फिर यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। सेव नेक्स्ट करते हैं, अगले स्टेप में आता है यहाँ पे माता का विवरण और यहाँ पे पिता का विवरण, दो यहाँ पे कॉलम आपको अलग अलग मिलेगा। तो माता का यहाँ पे शीर्षक चूज करेंगे M S, M R S, ये लेट, लेट मतलब उनकी मृत्यु हो चुकी है, ये भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको जो चूज कर लेना है। फिर उनका पूरा नाम लिखना है, नेशनलिटी बताना है। यहाँ पूछ रहा है क्या आप चाहते हैं कि माता का आवास से पता, पिता के आवास से पता में फील्ड स्वतः लिखा जाए, मतलब जहाँ मम्मी का एड्रेस है वही पिता का भी सेम एड्रेस है, तो आप इसको टिक कर सकते हैं। और जैसे आप ये भरेंगे ना सेम सेम कॉपी हो जाएगा। तो फिलहाल अभी हम नो करते हैं और पहले हम एड्रेस को भर लेंगे, फिर उनका एड्रेस कहाँ है ये हमें बता देना है, फिर उनका सिटी कहाँ है, माता का सिटी पूछ रहा है, फिर यहाँ पे उनका प्रॉपर एड्रेस जो भी है, विलेज मान लीजिए रामपुर है, रामपुर लिख दीजिए। पोस्ट आपका जो है मान लीजिए डेमोपुर है, तो मैं ऐसे भर देता हूँ डेमोपुर, ठीक है। थाना भी मान लीजिए रामपुर है, तो ऐसे आप लिख दीजिए जो भी है। और यहाँ पिन कोड आपका जो भी है यहाँ पे क्या कीजिए आप यहाँ पे लिख दिए। फिर यहाँ पे आपको अपना घर का टेलीफोन नंबर पता है तो छोड़ दीजिए, मोबाइल नंबर दे दीजिए, ईमेल एड्रेस दे दीजिए। और इसको टिक करेंगे ना तो इधर वाला सेम सेम कॉपी हो जाएगा। फिर पिता का नाम, उसका टाइटल पिता का यहाँ पे बताना है, मिस्टर या लेट, और नेशनलिटी बताना है, इंडियन है क्या है, और यहाँ सेम सेम कॉपी है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे, देख रहे ना। तो ऐसे आपको कोई एक जानकारी भरना है इस तरह से। और यहाँ पे जो है ऑक्यूपेशन, आपकी माता जी क्या करती है, उनका जो है ऑर्गेनाइजेशन क्या है, अगर जानकारी है तो भरिए वरना इसे छोड़ सकते हैं। पिताजी क्या करते हैं, उनका व्यवसाय क्या है और कहाँ काम करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन का नेम बता सकते हैं, वरना इसे छोड़ सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब अगले स्टेप में आपको जो है स्कूल का चॉइस करना है कि आप किस केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं। यहाँ देखेंगे विद्यालय वन, विद्यालय टू, विद्यालय थ्री। आपको जो है ना तीन विद्यालय चूज करने का प्रीफरेंस मिल रहा है। आप चाहे तो किसी एक का ही चूज कर सकते हैं, आप चाहे तो तीन प्रीफरेंस भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे आपको राज्य पहले चूज करना है। मान लीजिए हम यहाँ बिहार चूज करते हैं और यहाँ पे सिलेक्ट दूसरा पे आएंगे तो हम यहाँ पे भी मान लीजिए बिहार चूज कर लिए। तीसरा पे भी हम चाह रहे हैं कि यहाँ पे हम जो है बिहार ही चूज करें तो बिहार चूज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए हमने यहाँ पे बिहार चूज किया तो बिहार में जितने भी केंद्र विद्यालय आप देखेंगे यहाँ पे आपको शो होगा, सिवान, सोनपुर, शिवहर, जहां जहां इनका विद्यालय चलता है, छपरा, आरा, अररिया जो है ना, तो ऐसा आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे प्रेफरेंस दे दिया। और यहाँ पूछ रहा है कि आपको सेवा प्राथमिकता श्रेणी भरने में मदद चाहिए, अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे हाँ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको बताना है कि पिता या माता का अप्लायर चुने, मतलब select employment of parent, parent आपके क्या करते हैं इसमें से आपको बताना होगा। मतलब क्या कि मान लीजिए आप पहला जैसे हमने यहाँ पे चूज किया, जैसे हमने यहाँ पे केबी बंका, केंद्रीय विद्यालय बंका चूज किया, तो पहले हम पहला फिर दूसरा फिर तीसरा, तो ऐसे करके बारी बारी से बताना। तो पहले आप यहाँ पे समझ लीजिए कि ये जो विद्यालय हमने चूज किया बिहार केवी बंका, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका जो है कहाँ कितना दूर है, पांच किलोमीटर से कम या बराबर है या पांच किलोमीटर से ज्यादा है, तो आपका जो डिस्टेंस है उससे ज्यादा है, तो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बता देंगे कि आपके घर से कितना दूर है, उसके अकॉर्डिंग बताएंगे। अब यहाँ जैसे मैंने यहाँ नीचे वाला चूज किया तो बोल रहा है कि KVS प्रवेश निर्देश निर्देशों के अनुसार आप इस विद्यालय में आरटीआई के तहत प्रवेश के लिए पात्र नहीं है। यानी फ्रेंड्स आपका नियरेस्ट होना चाहिए एकदम बिल्कुल, मतलब आपको ऐसा विद्यालय चूज करना है जो आपका नियरेस्ट हो, समझ रहे ना, पांच किलोमीटर से कम या उसके बराबर हो जहां आप रेसिडेंस कर रहे हैं, तो ही आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ये चूज कर लेना है। दूसरा आता है कि क्या आपको जो है ये नीचे वाला ऑप्शन भरने में मदद चाहिए, आप हाँ कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको मदद मिलेगा। अगर आप नहीं करना चाहते तो नो भी कर सकते हैं। और सीधे आपसे पूछेगा सेवा प्राथमिकता आपको बताना है, आप किस प्रकार की सेवा प्राथमिकता यहाँ पे देना चाहते हैं। तो यहाँ पे देख लेना बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आपको नहीं समझ में आएगा। आप यहाँ पे हाँ करिए और यहाँ पहले पत, आप बताइए कि आप यहाँ पे सिलेक्ट एम्प्लॉय, आपके पिताजी क्या करते हैं, मतलब जो बच्चा एडमिशन लेना चाहते हैं उनके पिताजी क्या करते हैं। तो यहाँ स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या स्टेट पुलिस में है या स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में है या एनोटोमस एम्प्लॉय है या state bodies like state government aided school में या कॉलेज में पढ़ाते हैं, सेल्फ एम्प्लॉय है, बिजनेस है, नेशनलाइज्ड बैंक या सेंट्रल में काम करते हैं, सीआरपीएफ, बीएसएफ इस सब में काम करते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग या स्थानीय निकायों में नियुक्त शिक्षक हैं, जैसे पंचायती राज संस्था, नगर निकाय संस्था द्वारा नियुक्त शिक्षक हैं, तो इसमें से जो भी आपका मैच कर रहा है अपने अकॉर्डिंग यहाँ से बता देंगे। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे चूज करते हैं। फिर यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट स्टेटस वो क्या है, एम्प्लॉय है कि एनए है, तो यहाँ पे मान लीजिए आप एनए कर दिए। फिर आपका कैटेगरी ऑटोमेटिक ये आ जाएगा, ऑटोमेटिक वो श्रेणी आपका उठा लेगा, ये इसमें से कोई आपको श्रेणी चूज करने की आवश्यकता नहीं है, देख रहे हैं ना। और यहाँ पे आप अभिभावक के पिता माता का चुनाव करें जिनकी सेवा प्राथमिकता श्रेणी संस्था स्थानांतरण के आधार पर प्रवेश का निर्गत होना है तो आपके मदर या फादर जो भी अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज कर लीजिएगा। नॉट अप्लीकेबल नॉट अप्लीकेबल भी आप चूज कर सकते हैं। इस तरह से मान लीजिए हम यहाँ पे B S F C R P F choose करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्विंग परमानेंट, तो ये देखो ऑटोमेटिक वन आ गया, देख रहा ना। तो ये प्राथमिकता जो है आप यहाँ से चूज करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे स्टेट ऑटोनॉमस बॉडी चूज करेंगे तो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन आएंगे, या ये हम चूज करें तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को आएंगे। तो आपको यहाँ से जो है चूज करना है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, जो भी है आपका। इस तरह से आप चूज कर लिए। फिर आपको दूसरा विद्यालय का देना है, प्रीफरेंस दे सकते हैं, तीसरा देना है तीसरा दे सकते हैं, चौथा देना है चौथा दे सकते हैं। कम से कम एक देना जरूरी है, तो एक हमने यहाँ पे दे दिया है, आप चाहे तीनों दे सकते हैं, तीनों जरूरी है देना, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे बताना होगा हमको, यहाँ पे क्या यदि चयनित माता पिता के पिछले सात वर्षों में स्थानांतरण हुआ है तो यस करेंगे, वरना नॉट अप्लीकेबल करेंगे। मतलब इसमें से कौन आपके यहाँ काम करते हैं, माता या पिता कौन काम करते हैं, जैसे स्टेट इलेक्ट्रिक बोर्ड में या जो भी आप यहाँ पे चुनाव करेंगे उसके अकॉर्डिंग माता काम करती है कि पिता काम करते हैं, यहाँ पे आपको बताना है। फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे जन्म तिथि का प्रमाण पत्र, तो डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ यहाँ पे आपको देना होगा, जो कि मैंने बताया ना, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ आपको चाहिए, पीडीएफ में होना चाहिए। और यहाँ बोला गया है फाइल साइज दो सौ छप्पन केबी से कम होना चाहिए। और यहाँ पे पासपोर्ट साइज फोटो बच्चा का यहाँ पे अपलोड करना है। और यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्या करना है, क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन आएगा, डिक्लेरेशन आपको देखना है और यहाँ डिक्लेयर करना है। अगर आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे तो पहले सबमिट करने से पहले प्रीव्यू एक बार चेक कर लीजिएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो पेज प्रीव्यू आएगा। आप जानकारी को वेरीफाई कर लीजिएगा, अगर इसमें कुछ भी गलती है तो बैक जाके सुधारिएगा, प्रीवियस जाके। नहीं गलती है तो आप यहाँ सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद से आप इसका प्रिंट आउट निकाल के हार्ड कॉपी अपने पास जो है सुरक्षित रख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे प्रीव्यू आ गया, आप प्रीव्यू करके देख लीजिएगा, अगर गलती होगा तो सुधारिएगा, नहीं गलती होगा तो सबमिट कर देना है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आएगा कि KVS में क्लास वन के लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑफलाइन जो है क्लास टू से लेकर इलेवन तक का है, इसके लिए अलग प्रोसेस होता है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपको एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे। आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।